हाय एवरीवन, आप लोग कैसे हो? आज मैंने Dinner में बनाया है ये बहुत ही बढ़िया हेल्दी और टेस्टी रेसिपी, आप देख सकते हो। उसके साथ दाल बनाया पहले, तो चलो शुरू करते हैं। मैंने दो दाल लिए हैं, एक मसूर की दाल है और एक मूंग की दाल है। दोनों करते हैं मिक्स और इसे धो लेते हैं दो तीन पानी से। गैस पे रख दिया है, उबाल आ चुका है। बहुत ही झटपट से बन जाते हैं दोस्तों और ये दाल भी बहुत जल्दी तैयार हो जाती है, पंद्रह मिनट में बिना कुकर के ही रेडी हो जाती है। हल्दी डाल दिया है, नमक डाल दिया है। ये देख लीजिए कितनी बढ़िया गल चुकी है दाल। अब इसे रखते हैं साइड में। बहुत ही अच्छी घुल गई है दोस्तों। अब लगाते हैं तड़का। तेल डाला है, राई डाला एक चम्मच, एक चम्मच जीरा, लहसुन बारीक कटा हुआ डाल दिया है, एक प्याज कटा हुआ डाला है, हरी मिर्ची डाला है बारीक कटा हुआ। बहुत ही अच्छी लगती है दाल है दोस्तों। इसमें मैंने डाल दिया है हींग। अब इसे भून लेती हूँ। कड़ी पत्ता डाल दिया है धोके। और जो मैंने Dinner बनाया है दोस्तों, बहुत ही लाजवाब Dinner बनता है। बारीक कटा हुआ मैंने इसमें डाल दिया टमाटर, काश्मीरी मिर्ची पाउडर, जीरा पाउडर, बस बाकी कुछ भी नहीं डालूंगी। धनिया पत्ती डाल दिया है, इससे स्वाद काफ़ी बढ़िया आता है। मसाले में बस जीरा पाउडर और काश्मीरी मिर्ची पाउडर डाला है। दाल में तड़के लगा देती हूँ, ये देख लीजिए बहुत ही अच्छी लगती है ये दाल Dinner में। धनिया पत्ती डाल देती हूँ, इसे ढक देती हूँ। अब मैंने लिया एक कटोरी आटा और एक कटोरी चावल का आटा। इसमें डालेंगे नमक, अजवाइन डाल दिया है हाथों से क्रश करके, और एक चम्मच पापड़ खार डाला है मैंने, एक चम्मच मीठा सोडा। हाथों से मिक्स करेंगे इसे ताकि बढ़िया से मिक्स हो जाए।
दो कुप्पी हमने डाला इसमें तेल। अच्छा सा मोइन बनाएँगे पहले। ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। सारे मिक्स हो गए हैं। मैंने इसमें धनिया पत्ती ढेर सारा डाल दिया। दो बारीक कटा हुआ प्याज है। हरी मिर्ची है बारीक कटा हुआ। मूंग दाल मैंने भिगोया था, वो डाला सौ ग्राम के करीब है। सौ ग्राम ही हमारा साबुत मूंग है। सारे मिक्स करेंगे पहले हाथों से। ये देख लीजिए, मिक्स हो चुका है। अब इसमें थोड़ी सी कलर के लिए डाला हमने हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला और काश्मीरी मिर्ची पाउडर सारे मिक्स कर लेती हूँ। फिर इसे गर्म पानी से ही हमें गूँथना है, ठंडा पानी से बिल्कुल ना गूँथें। जब गर्म पानी से आप ऐसे डो लगाओगे ना तो बहुत झटपट से तैयार भी हो जाएगा और ये जो आपका डिनर है बहुत अच्छे से रेडी होगा दोस्तों। इसमें पापड़ खार आप डालोगे ना तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट आता है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, ऐसे भी बना सकते हो। ये देख लीजिए, आटा तैयार है। अब मैंने भगोने में पानी रखा, ऊपर से रखा झरना, हाथों में लगाया तेल। जितना बड़ा हमें बनाना है उतनी बड़ी हमें लोई लेनी है और ऐसे ही हमें शेप देना है। जैसे मेहंदी वड़ा कराता है ना, वही शेप मैं देने वाली हूँ कि ताकि बीच में कच्चा ना रहे। और एक इस सांचे के मदद से मैं इसमें करूँगी, उंगली से भी कर सकते हो आप, बहुत आराम से बन जाते हैं ताकि बीच में कच्चा भी ना रहे। सारे शेप ऐसे ही बना के रख लूँगी दोस्तों। ये देख लीजिए कितने आसानी से बन जाते हैं। इसी तरीके से सारे मैं बना लूँगी। ये देख लीजिए, तैयार कर लिया दोस्तों सारे बना के मैंने। अब जाली में मैंने लगाया था पहले से ऑयल। सारे जो मैंने बनाए हैं रेसिपी ढोकले के सांचे में, वो मैं इसमें रख देती हूँ और इसे बंद कर देती हूँ।
अब चेक कर लेती हूँ। ये देख लीजिए, चक्कू में बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। हो गया है, अच्छी तरह से पक गया है। पूरा बीस मिनट उसे पकाया है दोस्तों। मैं दाल निकालती हूँ बाउल में। बहुत ही अच्छी लगती है रेसिपी और खाने में बहुत काफ़ी इसका स्वाद आता है। देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है ना। हेल्दी तो है ही दोस्तों, टेस्टी भी बहुत है, गजब का टेस्ट आता है। और एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ठंडा होने के बाद इसे आप दही से भी खाओगे तो बहुत मज़ा आएगा। गर्मा गर्म खाना है तो दाल के साथ खाइए, घी डालकर। मैं सर्व करके दिखाती हूँ कैसे आपको खाना है, देख लीजिए। कितना बढ़िया लग रहा है ना, खिला खिला सा। इसे तोड़ेंगे ना तो पूरा एकदम खिल के टूटता है, बहुत अच्छा लगता है ये। ऊपर से डाल दिया दाल, घी डाल देती हूँ। थोड़ा सा मैंने प्याज कटिंग करके रखा था, डाल दिया है। टमाटर, धनिया पत्ती डाल देती हूँ। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ध्यान रखें। आप भी बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। Bye bye.